नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी सस्ती फ़्लाइट टिकट्स बुक करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। जैसे फ़्लाइट टिकट बुक्स करते वक्त आप बहुत सारी वेबसाइट पे जाते हैं, जैसे बहुत सारी वेबसाइट हैं Ease My Trip, Make My Trip, Goibibo, Cleartrip, ixigo, Yatra, Booking dot com, Flipkart, Agoda, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं। तो आप इतनी वेबसाइट्स पे तो चेक नहीं कर सकते कि चीपेस्ट फ़्लाइट हमको कौन सी वेबसाइट पे मिलेगी। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, चीपेस्ट फ़्लाइट के लिए आपको Skyscanner वेबसाइट पे जाना है। उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया और आपको यहाँ पे सामने दिख भी रहा होगा, इस तरीके का उसका लोगो दिखेगा Skyscanner. तो यहाँ पे आपको अपनी फ़्लाइट डिटेल्स डालनी है, जैसे आप इंदिरा गांधी टू बॉम्बे, और यहाँ पे अपनी डेट सेलेक्ट कर लेनी है जिस भी डेट को आप जाना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च क्लिक कर लेना है। सर्च क्लिक करने के बाद सबसे चीपेस्ट फ़्लाइट आपको यहाँ पे दिख जाएगी। जैसे सबसे चीपेस्ट फ़्लाइट है विस्तारा की छत्तीस सौ नब्बे रुपये की, तो ये सबसे सस्ती फ़्लाइट है। आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये किस वेबसाइट पे हमको मिल रही है वो हमको दिख जाएगा। ये देखो आप यात्रा डॉट कॉम में दिल्ली टू मुंबई की पंद्रह तारीख की फ़्लाइट सबसे सस्ती फ़्लाइट ये है। गोआईबीबो में वही फ़्लाइट सैंतीस सौ रुपये की है। अकबर ट्रैवल्स, हैप्पी फेयर्स, अलग अलग वेबसाइट्स यहाँ पे हैं। तो सबसे वेब सस्ती फ़्लाइट हमको यहाँ पे यात्रा डॉट कॉम में मिल रही है। आप सेलेक्ट करेंगे तो ये सीधे आपको यात्रा डॉट कॉम की वेबसाइट पे लेके जाएगा, वहाँ से आप अपनी फ़्लाइट टिकट्स बुक कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली।